हे गाइस, कैसे आप लोग? Flipkart और Amazon पे जो साल का सबसे बड़ा सेल है वो कुछ दिन में स्टार्ट होने जा रहा है। टीजर वगैरह सारा कुछ ऑलरेडी आ चुका है। ऐसे में अगर आप एक neckband परचेस करना चाहते हो और आपका बजट है पंद्रह सौ रुपए से लेकर दो हज़ार या फिर पच्चीस सौ रुपए तक, तो मार्केट में बहुत सारा ऑप्शन अवेलेबल है। बट किसी में साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं है तो किसी में कॉल क्वालिटी अच्छा नहीं है, या फिर किसी में बैटरी बैकअप को अच्छा नहीं मिलेगा। तो खुद के लिए किसी एक को पिक करना भाई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। बट आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, because आज हम आपके लिए पांच ऐसा neckband ढूंढ कर लेकर आया है जो कि अंडर 1500 रुपीज से लेकर पच्चीस रुपए के अंदर दी बेस्ट है। एंड इनके कंपटीशन में जितना भी neckband मार्केट में अवेलेबल है हमने ऑलमोस्ट सबको यूज किया हुआ है। आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, बहुत सारा आपको neckband रिलेटेड वीडियोस देखने को मिल जाएगा, तो आप हमारे पर ट्रस्ट कर सकते हैं। एंड सेपरेटली अगर आप कॉलिंग के लिए या फिर गेमिंग के लिए या फिर साउंड क्वालिटी के लिए परचेस करना चाहते हैं तो इनमें से भी कौन सा आपके लिए सबसे बेस्ट सूटेबल होगा वो भी हम सेपरेटली क्लियर कर देंगे। तो वीडियो को अंत तक देखते रहे, आपको और कोई भी वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है विधान, आप देख रहे हैं B Inside. Let's start. दोस्तों ये जो पांच neckband मैं आपको सजेस्ट करने जा रहा हूँ, इन पांचों का ही डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, जहां पर हमने गेमिंग क्वालिटी, साउंड क्वालिटी या फिर कॉल क्वालिटी का आउटडोर में जाकर हमने टेस्ट किया है ताकि नॉइस कैंसिलेशन वगैरह आपको और भी अच्छे से पता चले। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक बार उन वीडियो को देख लीजिएगा जो भी neckband आप परचेस करने के बारे में डिसाइड करेंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो उन सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा, या फिर आप ऊपर आई बटन से जाके भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हम थोड़ा शॉर्ट में बात करेंगे ताकि वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नंबर पांच पे आने वाले neckband के बारे में। तो यहाँ पर मैं दो neckband आपको सजेस्ट करना चाहूंगा जो कि एक ही कंपनी की तरफ से आता है। पहले वन प्लस की तरफ से OnePlus Bullet Wireless Z2 जो कि करीब एक साल पहले लॉन्च हुआ था एंड इसका रेगुलर प्राइस तो है one triple nine rupees, but आने वाले सेल के टाइम पे ये आपको पंद्रह सौ से सोलह सौ रुपए के अंदर देखने को मिल जाएगा। एंड ये है उसी का सक्सेसर वन प्लस की तरफ से रिसेंट लॉन्च हुआ OnePlus Bullet Wireless Z two A N C। इसका प्राइस है तेईस सौ रुपया, बट सेल के टाइम पे ये आपको दो हजार रुपए के अंदर देखने को मिल जाएगा। अगर बात करूं मेन डिफरेंस के बारे में तो OnePlus Z2 ANC में आपको ANC का सपोर्ट मिल जाता है, अप टू 45 dB तक हाइब्रिड ANC का सपोर्ट इसमें दिया गया एंड जो क्वालिटी ANC का वो आपको बहुत जबरदस्त देखने को मिल जाता है। इसका बेस्ट पार्ट मुझे लगता है कि इसमें आपको हे मेलोडी ऐप का सपोर्ट मिल जाता है एंड उसके वजह से आपको अलग अलग जो EQ मोड है उसका सपोर्ट मिल जाता है, या फिर आप खुद के हिसाब से कस्टमाइज EQ को भी सेट कर सकते हैं, जिसके वजह से जो एक्सपीरियंस है वो आपको काफी अच्छा मिल जाएगा। इसके अलावा बाकी सारा चीजें में ऑलमोस्ट आपको OnePlus Bullet Z2 के जैसा ही देखने को मिल जाता है। दोनों ही बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, आप लंबे समय तक आराम से यूज कर सकते हैं। साथ ही I P fifty five का रेटिंग आपको दोनों में मिल जाता है, तो वर्कआउट के टाइम पे भी आप इसको बिल्कुल यूज कर सकते हैं। फिटिंग बहुत अच्छा होने के कारण आपके कान से बिल्कुल भी ये नहीं गिरता है। साथ ही कॉल क्वालिटी आपको दोनों का ही काफी अच्छा मिल जाता है। मैंने आउटडोर में जाकर कॉलिंग चेक किया था, उसके हिसाब से बता रहा हूँ। अगर आप इंडोर या फिर आउटडोर कॉलिंग के लिए एक neckband ढूंढ रहे हैं तो डेफिनेटली आप इन दोनों के साथ ही जा सकते हैं। और बैटरी बैकअप दोनों का ही काफी अच्छा है, पच्चीस घंटे से ऊपर आप नॉर्मल मोड पे यूज कर पाएंगे इसको अगर आप ANC के साथ यूज करते हैं तब भी आप 20 घंटे से ऊपर यूज कर सकते हैं, जो कि डेफिनेटली काफी अच्छा बैटरी बैकअप है। एंड 10 मिनट चार्ज करते हैं तो 20 घंटा तक यूज कर सकते हैं दोनों ही neckband को। एंड अगर बात करूँ साउंड क्वालिटी के बारे में तो दोनों में आपको 12.4 mm का ड्राइवर देखने को मिलता है। एंड जो साउंड क्वालिटी है वो आपको दोनों में ही एग्जैक्टली सिमिलर देखने को मिल जाता है। अगर आप एक बेस लवर है तो इन दोनों का साउंड आपको काफी अच्छा लगने वाला है, काफी पंची बेस के साथ आता है एंड वोकल ट्रबल्स भी आपको ठीक ठाक सा मिल जाता है। हाँ, अगर आप ज्यादा रोमांटिक सैड टाइप का सॉन्ग सुनना प्रीफर करते हैं तो इन दोनों को मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। बाकी रॉक टाइप का सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं तो आप इन दोनों में से किसी के साथ भी जा सकते हैं। तो जो भी आपका रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप इन दोनों में से किसी के साथ भी जा सकते हैं। एंड ये जो neckband है ना वो one of the most selling neckband है इंडिया में, जितना भी neckband मार्केट में अवेलेबल है। अगर आपको ANC नहीं चाहिए तो आप OnePlus Bullet Z2 के साथ जा सकते हैं। 1500-1600 रुपए प्राइस के हिसाब से भाई कमाल का होने वाला है। एंड अगर आप ANC को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो 2000 के प्राइस सेगमेंट में भाई बहुत कमाल का ये हो सकता है। एंड इस Z2 ANC का जो रिव्यू हमने किया था उसी में इस Z2 के साथ हमने कंपेयर भी किया था। तो अगर आप इन दोनों में कंफ्यूज है तो उन वीडियो को जाके देख सकते हैं, तो आपका जो कंफ्यूजन है वो और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा एंड आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको इन दोनों में से कौन सा चूज करना चाहिए। एंड इन दोनों ही neckband का बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा कि करंटली ये किस प्राइस पर अवेलेबल है। चलिए दोस्तों बात करते हैं नंबर फोर पे आने वाले neckband के बारे में। फिलहाल ये neckband मेरे पास अवेलेबल नहीं है, बट इस neckband को मैंने बहुत लंबे समय तक यूज किया है। मैंने एक दोस्त को सेल कर दिया था, कुछ neckband को हम बाद में रीसेल भी कर देते हैं उसके हिसाब से। तो यहाँ पर मैं बात करूं बोट की तरफ से आने वाला Boat Rockerz 330 ANC या फिर 333 ANC के बारे में, दोनों ही एग्जैक्टली सिमिलर neckband है। 333 ANC में आपको ब्रेड केबल देखने को मिल जाता है जो वायर है, एंड 330 ANC में आपको नॉर्मल सा केबल मिल जाता है। बट वायर का जो क्वालिटी है वो दोनों का ही काफी अच्छा है, तो उस बारे में आप टेंशन मत लीजिएगा। इसका भी रेगुलर प्राइस दो हजार रुपए के आसपास रहता है, बट सेल के टाइम पे ये भी आपको पंद्रह सौ से सोलह सौ रुपए के अंदर देखने को मिल जाएगा। इस neckband का बिल्ड क्वालिटी जो है वो मुझे बहुत कमाल का लगता है। साइड का जो मॉड्यूल है वो आपको एल्यूमिनियम के कोटिंग के साथ मिलता है एंड जो लुक्स है neckband का वो भी बहुत कमाल का है। एंड अगर आप एयर प्लग को देखेंगे तो भाई बहुत कमाल के डिजाइन के साथ आता है। अंदर का जो स्पीकर है वो आपको बाहर से देखने को मिलता है, ट्रांसपेरेंट सा लुक यहाँ पर दिया गया है। एंड इसके एयर प्लग में कोई भी एयर हुक्स यूज नहीं किया गया, जो कि अक्सर बोट के neckband में हमें देखने को मिलता है। एयर हुक्स मुझे पर्सनली एकदम भी पसंद नहीं है। एंड जो फिटिंग है neckband का वो बहुत अच्छा है, आप लंबे समय तक आराम से यूज कर सकते हैं। आईपीएक्स फोर का रेटिंग भी मिल जाता है, हल्का फुल्का पानी या फिर स्वेट में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। एंड नाम में ANC है तो इसमें आपको ANC का सपोर्ट डेफिनेटली मिल जाता है, अप टू 25 डीबी तक ANC का सपोर्ट मिलता है। एंड जो क्वालिटी ANC का वो काफी अच्छा है, साथ ही एम्बिएंट मोड का भी सपोर्ट मिल जाता है। आसपास का जो आवाज है वो आप ईयरफोन को बिना कान से निकाले आराम से सुन सकते हैं। साथ ही अगर बात करूं साउंड क्वालिटी के बारे में तो इसमें आपको डायरेक्ट की तरफ से ऑप्टिमाइज साउंड क्वालिटी का सपोर्ट मिल जाता है। दो अलग अलग इसमें मोड दिया गया है। पहला है बोट की तरफ से सिग्नेचर मोड, जिसमें आपको बेस काफी पंची तो मिल जाता है, बट ऐसा नहीं कि पंची होने के कारण जो वोकल्स है जो ट्रेबल्स है वो दब जाता है।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो वो क्वालिटी भी आपको काफी अच्छा सुनने को मिलता है। साथ ही साथ जो डायरेक्ट का ऑप्टिमाइज साउंड क्वालिटी है वो काफी बैलेंस साउंड क्रिएट करता है। नॉर्मली बोट के इस प्राइस रेंज के किसी भी neckband में आपको इतना अच्छा साउंड क्वालिटी नहीं मिलेगा। बहुत अच्छा मुझे इसका साउंड क्वालिटी लगा है। हाँ, यहाँ पर आपको कोई भी अलग से गेमिंग का मोड नहीं दिया गया है, तो गेमिंग के लिए बिल्कुल भी सजेस्टेड नहीं है, बट कॉल क्वालिटी आपको इसमें काफी अच्छा मिल जाता है। जो नॉइस है उसको बहुत अच्छे से कैंसिल कर देता है, तो कॉलिंग के लिए भी आप इसको आराम से यूज कर सकते हैं। एंड इसका जो ओशनिक ब्लू कलर है जो कि मेरे पास अवेलेबल था वो मेरा सबसे फेवरेट कलर है। हालांकि और भी आपको कुछ कलर ऑप्शन में ये मिल जाता है। तो मैं बिल्कुल सजेस्ट करूंगा कि अगर आपका बजट 1500-1600 रुपए के आसपास है तो सेल के टाइम पे बिल्कुल आप इसको परचेस कर सकते हैं। भाई बहुत कमाल का क्वालिटी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, स्पेशली जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको बहुत तगड़ा मिल जाता है। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो बेस्ट बैंक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। 330 ANC and 333 ANC दोनों का ही सेपरेट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। भाई दोस्तों 50 के सब्सक्राइबर के हम बहुत नजदीक आ चुके हैं। बहुत दिन से हम वेट कर रहे हैं कि भाई कब 50 के कंप्लीट हो जाएगा, बट आप लोग यार सब्सक्राइब करके इसको मतलब कंप्लीट करने में मदद नहीं कर रहे हो। आप में से 97% व्यूअर्स है जो कि वीडियोस तो देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए ताकि भाई 50 के जो माइलस्टोन है वो कंप्लीट हो पाए। भाई सब्सक्रिप्शन का कोई भी चार्जेस नहीं लगता है, बस नीचे आकर आपको सब्सक्राइब जो बटन है उसको प्रेस करना है, तो प्लीज़ प्रेस कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल को आगे लेके जाना चाहते हैं। चलिए दोस्तों ये बात करते हैं मेरा सबसे फेवरेट neckband के बारे में जिसको मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। एंड अगर आप एक म्यूजिक लवर है तो भाई इससे बेटर neckband आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, जितना भी neckband मार्केट में अवेलेबल है। I hope कि आप अभी तक समझ गए होंगे। मैं यहाँ पर बात करूँ ओप्पो की तरफ से आने वाला OPPO Enco M32 के बारे में। क्या कमाल का साउंड क्वालिटी है इस neckband का। आप अगर देखेंगे ना तो इसका हालत, जैसे कि मैंने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा यूज करता हूँ, भाई बहुत खराब हो चुका है। साउंड क्वालिटी के साथ साथ इसका सबसे बेस्ट पार्ट मुझे लगता है कि इसका जो ईयर प्लग है ना वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। एंड ईयर प्लग के बाहर के हिस्से को अगर आप देखेंगे तो एक रबर का कोटिंग आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिसकी वजह से जब भी आप कान में लगाते हैं ना तो आपको मतलब पेन वगैरह नहीं होता है, आपको काफी कंफर्टेबल सा फील होता है। एंड इसमें भी आपको I P fifty five का रेटिंग मिल जाता है, तो स्वेट या फिर हल्का फुल्का डस्ट से आपको बिल्कुल भी घबराने का जरूरत नहीं है, आप आराम से इसको यूज कर सकते हैं। एंड इसके ईयर प्लग के अंदर आपको टेन एम एम का ड्राइवर देखने को मिलता है। नॉर्मली हम क्या जानते हैं कि जितना बड़ा ड्राइवर साइज होगा उतना ही बेटर साउंड क्वालिटी मिलता है, बट ये इस चीज को रॉन्ग प्रूव करता है। साउंड क्वालिटी डिपेंड करता है ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर। एंड ओप्पो का जो ऑप्टिमाइजेशन है ना वो भाई नेक्स्ट लेवल का है। मैं पर्सनली एक फैन कह सकते हैं आप ओप्पो के ऑडियो प्रोडक्ट का। मुझे मोबाइल एकदम भी पसंद नहीं है ओप्पो का, मैंने आज तक कोई भी मोबाइल यूज नहीं किया है, बट जितना भी ऑडियो प्रोडक्ट है मैंने ऑलमोस्ट सबको यूज किया, उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। जो बेस है वो आपको डीप तरह का मिलता है, सुनने में बहुत अच्छा लगता है। एंड जो वोकल्स है वो आपको क्रिस्प एंड क्लियर सुनने को मिलता है। एंड बेस्ट पार्ट है कि इसका जो स्टीरियो इफेक्ट है, जो ट्रबल का पार्ट है वो आपको बहुत कमाल का एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है। अगर आप क्लासिकल टाइप का या फिर रोमांटिक टाइप का या फिर सैड टाइप का सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं तो भाई इसका साउंड क्वालिटी आपको बहुत कमाल का लगेगा। कोई भी आपको ऐप का सपोर्ट नहीं मिलता है, अलग से आप कुछ भी कस्टमाइज इसके अंदर नहीं कर पाएंगे, बट ज़रूरत नहीं पड़ेगा अलग से कुछ भी कस्टमाइज करने का। बाकी अगर आप देखेंगे तो 25 आवर्स का नॉर्मली आपको बैटरी बैकअप मिल जाएगा आराम से। साथ ही अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करेंगे तो आप 20 घंटा तक यूज कर सकते हैं। एंड कनेक्टिविटी भी काफी स्ट्रॉन्ग है। इसके अलावा आपको यहाँ पर डुअल डिवाइस स्विचिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है। इसमें जो प्लस माइनस का बटन है, अगर आप उसको लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो आप एक डिवाइस से डिस्कनेक्ट होकर दूसरे डिवाइस में स्विच कर सकते हैं एंड काफी सीमलेसली ये काम करता है। साथ ही अगर आप डिजाइन वाइज देखेंगे तो बाहर के साइड में आपको नीट एंड क्लीन मिल जाता है। जो सारा बटन्स एंड पोर्ट्स है वो आपको अंदर के साइड पर देखने को मिलता है, जो कि नॉर्मली आपको किसी भी neckband में इस तरह का डिजाइन देखने को नहीं मिलता है। सिर्फ एक चीज आपको यहाँ पर नोटिस करना है कि यहाँ पर जो वायर का यूज करके वो थोड़ा सा पतला है, तो थोड़ा सा केयरिंग के साथ आपको यूज करना है। बट हाँ, लॉन्च डेट पे मैंने इसको ऑर्डर किया था, उसके बाद से मैं इसको कंटिन्यूअसली यूज कर रहा हूँ एंड आप देख सकते हैं वायर एकदम ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम अभी तक देखने को मुझे नहीं मिला है। एंड कॉल क्वालिटी भी आपको काफी अच्छा मिल जाता है। इसका रेगुलर जो प्राइस है वो है अठारह सौ रुपये के आसपास, बट सेल के टाइम पे ईजिली आपको ये पंद्रह सौ रुपये के नीचे देखने को मिल जाता है। हो सकता है कि इस साल ये आपको तेरह सौ चौदह सौ रुपये के अंदर भी देखने को मिले। एंड उस प्राइस के हिसाब से भाई मतलब दी बेस्ट है जितना भी neckband मार्केट में अवेलेबल है। उस प्राइस तो क्या अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ भी मैं इसको सबसे बेस्ट कहूँगा साउंड क्वालिटी के लिए। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो दो अलग अलग कलर वेरिएंट में ये अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। एंड डिटेल वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आउटडोर कॉल क्वालिटी या फिर गेमिंग सारा कुछ आप वहां पर जाके देख सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं नंबर दो पे आने वाले neckband के बारे में। एंड ये जो neckband है ना वो अपने आप में इनोवेशन है। नॉर्मली हम जब भी कोई ईयरफोन यूज करते हैं उसमें जो साउंड है वो आपके ईयर में ही बजता है, बट जब भी हम मूवीज वगैरह देखने जाते हैं थिएटर में तो साउंड क्या होता है कि बाहर से बज रहा होता है। तो जब आप लंबे समय तक जोर जोर से भी साउंड सुनते हैं हॉल में जाके तो आपको कोई भी इरिटेशन फील नहीं होता। बट जब भी आप कान में लगा के लंबे समय तक यूज करते हैं तो कुछ देर बाद आपको इरिटेशन फील होना स्टार्ट हो जाता है। एंड थिएटर में जो साउंड हम सुनते हैं वो डॉल्बी ऑडियो सपोर्टेड होता है। जो साउंड इधर उधर से बज रहा होता है ना वो डॉल्बी ऑडियो की वजह से अलग अलग सेपरेशन हम सुन सकते हैं। एंड उसी एक्सपीरियंस को आप इस neckband में ले सकते हैं, जो कि है बोट कंपनी की तरफ से boAt Nirvana five two five A N C powered by Dolby Audio. Dolby Audio के साथ कोलेबोरेशन में ये वर्ल्ड का पहला neckband है जो कि मार्केट में आया था। एंड हमने इस तरह का neckband इससे पहले यूज नहीं किया है। तो हमारा नॉर्मली जो एक्सपीरियंस है ना, जैसे कि हम कान में सुनते हैं, तो वो एक्सपीरियंस इस neckband में भी आपको मिल सकता है। आपको इसमें दो अलग-अलग मोड मिल जाते हैं। एक है बोट की तरफ से सिग्नेचर साउंड, जहां पर आपको एयर वाला फीलिंग मिलेगा, एंड एक है डॉल्बी ऑडियो का मोड जिसमें आपको वो दूर से सुनाई देने वाला साउंड क्वालिटी मिलेगा। इसमें छोटी-छोटी एक दो प्रॉब्लम है, जैसे कि मोस्ट ऑफ द महंगे neckband में हमें मैग्नेटिक ऑन ऑफ का सपोर्ट मिलता है। जैसे हम दोनों एयर प्लग को अलग करते हैं तो ऑन हो जाता है, जैसे हम फिर से एक साथ में रख देते हैं तो वो ऑफ हो जाता है। बट इसमें आपको इसका सपोर्ट नहीं मिलता, आपको मैनुअली इसको पावर ऑन या फिर ऑफ करना पड़ता है। साथ ही यहाँ पर जो मैग्नेट है ना एयर प्लग के अंदर, वो उतना स्ट्रांग नहीं है। तो जब भी आप नेक के ऊपर रख के इस तरह से कहीं पर घूमते हैं या फिर बाइक वगैरह चलाते हैं तो बहुत बार ये अलग हो जाता है। बट आप बिलीव कर सकते हैं कि इसका जो साउंड क्वालिटी है ना, मैंने आज तक जितना भी बोट का neckband यूज किया है सबसे बेस्ट मुझे इसका साउंड क्वालिटी लगा है। चाहे आप इसके सिग्नेचर मोड को देखेंगे बहुत कमाल के साउंड क्वालिटी के साथ आता है। एंड जो डॉल्बी ऑडियो मोड है वो तो भाई नेक्स्ट लेवल का साउंड क्वालिटी आपको प्रोड्यूस करके देता है। चाहे आप क्लासिकल टाइप का सॉन्ग सुने, नया सॉन्ग सुने, हर सॉन्ग में आपको उसी लेवल का एक्सपीरियंस देता है कि आपको लगता है कि भाई साउंड जो है वो आपके रूम में चारों तरफ स्पीकर वगैरह लगा हुआ है एंड आप सुन रहे हैं। साथ ही इसमें आपको बोट की तरफ से हेयरेबल एप्लीकेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसमें आपको काफी सारा अलग अलग ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा इसका जो कॉल क्वालिटी है ना वो भाई मुझे बहुत कमाल का लगा। मैंने बहुत बिजी में जाके इसका कॉलिंग टेस्ट किया था एंड अगर आप देखेंगे उस वीडियो में जाके भाई बाहर का जो नॉइज है उसको ये टोटली कैंसिल कर दे रहा था। एंड साथ ही इसका जो मॉड्यूल का डिजाइन है वो आपको काफी यूनिक तरह का मिल जाता है, मुझे काफी प्रीमियम भी लगा है अगर आप लुक वाइज देखेंगे। एंड हाँ, एक चीज तो मैं बताना भूल ही जा रहा था कि यहाँ पर आपको ANC का सपोर्ट मिल जाता है, अप टू 42 डीबी तक हाइब्रिड ANC का सपोर्ट आपको यहाँ पर मिल रहा है। एंड जो क्वालिटी ANC का वो बहुत कमाल का है। मैंने बस में ट्रेन में ट्रेवल करते वक्त भी इसको यूज करके देखा है, बाहर का जो नॉइज है वो बहुत ज़्यादा कट आउट हो जाता है। तो अगर आप कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस Boat Nirvana five two five ANC के साथ जा सकते हैं। एंड इसमें आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है, एक साथ में आप दोनों मोबाइल के साथ कंटिन्यूअसली कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं, आपको अलग से स्विच वगैरह करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। एंड अगर आप इसके प्राइस को देखेंगे तो लॉन्च प्राइस तो था पच्चीस रुपए, बट इसका रेगुलर प्राइस अभी बढ़ के सत्ताईस सौ अट्ठाईस रुपए तक पहुंच गया है। अगर सेल के टाइम पे ये बाईस सौ तेईस रुपए के अंदर मिल जाता है तो डेफिनेटली आप इसको देख सकते हैं। एंड इसके ऊपर हमने दो अलग अलग वीडियो बनाए तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा अगर आप इस Boat Nirvana five two five ANC को परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं तो। चलिए दोस्तों बात करते हैं नंबर वन पे आने वाले neckband के बारे में। मेरे हिसाब से ये the most value for money neckband है जितना भी neckband मार्केट में अवेलेबल है। एंड इसीलिए जब से ये लॉन्च है उसके बाद से भाई अदर neckband का जो मतलब सेल वगैरह है वो मुझे लगता है कि काफी डाउन हो चुका है। मैं यहाँ पर बात करूँ रियलमी की तरफ से आने वाला Realme Buds Wireless 3 के बारे में। इसका जो रेगुलर प्राइस है ना वो है सिर्फ अठारह सौ रुपए। एंड अगर आप देखेंगे ना इसके अठारह सौ रुपए के अंदर आपको क्या कुछ मिल रहा है तो भाई जो लिस्ट है ना वो काफी चौड़ा हो जाएगा। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो इसका जो डिजाइन है वो आपको थोड़ा अलग, थोड़ा यूनिक साइड का मिल जाता है। एंड बिल्ड क्वालिटी के ऊपर काफी ध्यान दिया गया ताकि आप लंबे समय तक यूज कर पाए। नीचे एंड ऊपर के मॉड्यूल के साइड में आपको काफी अच्छा जॉइंट पर सपोर्ट मिल जाता है, साथ ही वायर का क्वालिटी आपको काफी अच्छा मिल जाता है। एंड साथ ही साइड के मॉड्यूल में आपको यहाँ पर चार अलग अलग बटन देखने को मिल जाता है। एंड अगर आप एयर प्लग को देखेंगे तो एयर प्लग का जो डिजाइन है ना वो आपको वन प्लस के neckband के जैसा ही देखने को मिल जाता है ऑलमोस्ट। एंड जो डिजाइन है वो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, लंबे समय तक अगर आप कंटिन्यूअसली यूज करना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड ऑब्वियसली इसमें आपको मैग्नेटिक ऑन ऑफ का सपोर्ट मिल जाता है, साथ ही जो मैग्नेट है वो आपको काफी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर मिल जाता है। एंड साउंड क्वालिटी की अगर बात करूँ तो 13.6 mm के लार्ज ड्राइवर के साथ आता है। जो बेस है वो आपको थोड़ा पंची साइड में मिल जाता है, बट हाँ रियलमी लिंक आपका सपोर्ट मिलता है तो आपको अलग अलग इक्यू मोड मिलता है, तो आप खुद के हिसाब से चेंज करके यूज कर सकते हैं। एंड चेंज करते हैं तो आपको जो बेस है उसको आप कंट्रोल भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो वोकल्स है, जो ट्रेबल्स है वो आपको एकदम क्रिस्प एंड क्लियर सुनने को मिलता है। And overall one of the best sound quality के साथ आता है अंडर टू थाउजेंड रुपीज में अगर आप किसी भी neckband के साथ कंपेयर करेंगे। इसके अलावा इसमें भी आपको ANC का सपोर्ट मिल जाता है, अप टू थर्टी डीबी तक साउंड को ये कैंसिल कर देता है। एंड जो क्वालिटी वो भी आपको काफी अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा इसमें आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है, आप एक साथ में दो डिवाइस को कंटिन्यूअसली कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं।
बाकी बैटरी बैकअप को देखेंगे तो नॉर्मली 40 आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाता है। ANC के साथ भी आप इसको 25 घंटे के अराउंड आराम से यूज कर सकते हैं। इसके अलावा गेमिंग के लिए ढूंढ रहे हैं तो सिर्फ 45 मिली सेकेंड लो लेटेंसी का सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो गेमिंग के लिए भी सबसे best neckband है अंडर 2000 रुपीज के सेगमेंट में। एंड साथ ही I P fifty five का रेटिंग भी मिल जाता है, कनेक्टिविटी भी काफी स्ट्रॉन्ग है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे ना तो जैसे कि मैंने कहा कि most value for money neckband है, जो प्राइस रियलमी ले रहा है ना उसके हिसाब से भाई कुछ ज्यादा ही फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जा रहा है। एंड अठारह सौ रुपए प्राइस में भी भाई ये वर्थ बाइंग प्रोडक्ट है। तो सपोज अगर आपको सेल के टाइम पे ये आपको 1500 से 1600 रुपए के अंदर मिल जाए तो कितना खतरनाक डील हो सकता है। सो डेफिनेटली अगर आप एक neckband ढूंढ रहे हैं, अगर आप ओवरऑल सबसे best neckband चाहते हैं जहां पर गेमिंग के साथ साथ sound quality, call quality, battery backup सब कुछ आपको बहुत अच्छा मिलता है, तो इससे बेटर neckband आपको मार्केट में नहीं मिलेगा। एंड ये आपको तीन अलग अलग कलर ऑप्शन में मिल जाता है। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तो गाइस मेरे हिसाब से कौन सा neckband को किस रैंकिंग पे होना चाहिए वो मैंने आपको बताया। अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके हिसाब से इसका रैंकिंग क्या होना चाहिए था। एंड अगर आपको लगता है कि और कोई neckband है जो कि इस लिस्ट के अंदर होना चाहिए था तो वो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा ताकि और भी लोगों को पता चले। एंड अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सेल के पहले इस तरह का और भी काफी सारा वीडियो आपको वन बाय वन मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।